राधे राधे दोस्तों, आज की ये वीडियो वो वीडियो है जो आपको एक या दो नंबर पक्का करके ही जाएगी किसी भी कंपटीशन एग्जाम में। तो गई वीडियो हमने बात की थी आपके घन के बारे में, बिल्कुल चुटकियों में हमने घन के आंसर निकाले थे। इस वीडियो में हम बात करने वाले घनमूल के बारे में। अब इसको जानने से पहले एक चीज़ बता दूं कि आखिरकार देखो घनमूल क्या होता है हमारे। जैसे मान लो मेरे पास three into three into three, ठीक है, मैंने क्या लिया, इसका क्यूब कर दिया ना, मतलब तीन का क्यूब किया है, तो मुझे क्या मिला ट्वेंटी सेवन। अब सिंपल सी बात है, ट्वेंटी सेवन का मुझे घनमूल निकालना है, मतलब ये घन मूल किस किससे आया, मतलब मैं इसका मूल क्या है, रूट क्या है, आया किससे ये तीन से आया है, तो ठीक है, इसका घनमूल कौन हो जाएगा, तीन हो जाएगा। घनमूल में हम क्या करेंगे, तीन का पेयर बनाएंगे, तीन का जोड़ा बनाएंगे, बस इतनी सी बात है। और ये बात आपको पहले से भी अच्छे से आती होगी। और हाँ, एक चीज़ गारंटी मैं देता हूँ, इस वीडियो के बाद किसी भी परफेक्ट क्यूब जो होगा उसका नौ अंक तक का, उसका आप चुटकियों में आंसर निकाल देंगे विद इन फाइव सेकंड से भी कम टाइम में। अब ये परफेक्ट और नॉन परफेक्ट का फिर से चक्कर क्या आ गया यहाँ पर भी, तो सुनो मेरी बात, एक बात बताओ, मैं आपसे पूछूं कि भाई ट्वेंटी सेवन, ठीक है, ट्वेंटी सेवन का क्यूब रूट क्या होगा, आप सिंपली बोलोगे यहाँ पे थ्री होगा, तो वो तो सही है, पर मैं आपसे बोल दूं ट्वेंटी ट्वेंटी नाइन का बताओ, अब वो पता नहीं, थ्री पॉइंट कुछ होगा, पर वो कुछ क्या होगा वो पता नहीं। तो पहली बात तो ऐसे क्वेश्चन आपके रीट एग्जाम हो चाहे कोई भी हो, क्यूब रूट से आते ही बहुत कम है, कोई बाई चांस आ जाते हैं वो एक बात अलग है, वरना इनके आने की प्रोबेबिलिटी यूं मान लो कि एक परसेंट से भी कम होती है। तो फिलहाल इस वीडियो में हम केवल डिस्कस करेंगे परफेक्ट क्यूब है उनके बारे में। अब पहचानेंगे कैसे भैया परफेक्ट क्यूब होगा कि नॉन परफेक्ट क्यूब होगा। तो देखिए एक चीज होती है डिजिटल सम, क्या होता है, एक होता है डिजिटल सम, ठीक है, डिजिटल सम। अब ये क्या है वो सुनो, डिजिटल सम का नाम आपने पहले भी सुना होगा, पर फिर से देख लीजिए यदि आपको आता भी है तो भी। यदि किसी भी संख्या का डिजिटल सम वन एट नाइन और जीरो हो तो वो हंड्रेड परसेंट परफेक्ट क्यूब संख्या होगी, ठीक है, परफेक्ट क्यूब रूट होगी, मतलब उसका क्यूब रूट निकलेगा। अब ये क्या प्रॉब्लम है डिजिटल सम, कुछ नहीं करना आपको, उन संख्याओं के जो अंक हैं उनको जोड़ देना है और एंड में क्या आता है वो देखना है। जैसे आपके पास मान लो भाई मेरे पास में है वन ट्वेंटी फाइव है, अब वैसे तुमको पता है one twenty five perfect cube root है, हमको पता है वो तो, पर देखिए वन ट्वेंटी फाइव है ना, पांच और दो कितने हुए सात, सात और एक कितने हुए आठ, तो मुझे बताओ इसका डिजिटल सम क्या होगा एंड में, आठ। डिजिटल सम में केवल एक ही अंक आएगा एंड में, सिंपल सी बात है, जोड़ जाड़ के एंड में एक अंक आएगा। और जैसे मान लूं कि भाई यहाँ पे ये है आपके पास अड़सठ फाइव नाइन है, ठीक है, तो ये देखो फाइव नाइन तो ये रहे और अड़सठ आपके ये। अब मुझे बताओ नौ और पाँच कितने हुए, तेरह, सिंपल सी बात है, सॉरी चौदह, नौ और पाँच चौदह हुए, चौदह और छः कितने हुए आपके पास में, बीस, बीस और आठ आपके पास में अट्ठाईस। अब बताओ मुझे आठ और दो, अभी तो एक लाइन है ना, अट्ठाईस हो गए, अट्ठाईस कोई डिजिटल सम थोड़ी ना होता है, एक होता है डिजिटल सम तो मतलब एक अंक होता है। आठ और दो कितने हुए, दस, अब भी यहाँ पे दो अंक है तो बताओ फिर जीरो और वन कितना हुआ, वन हुआ। और डिजिटल सम वन है तो ये भी क्या है, परफेक्ट क्यूब रूट है। मतलब जिस भी नंबर का डिजिटल सम वन एट नाइन जीरो हुआ वो डेफिनेटली आपके क्या है, परफेक्ट क्यूब रूट संख्या है। अब ये तो आपको पता चल गया होगा। एक और बता देता हूं आपको, जैसे अब इसका पता करना है हमको कि भाई ये परफेक्ट क्यूब रूट है कि नहीं है। अब ऐसे निकालने बैठेंगे तो वो तो खैर निकल जाएगा, बट है कि नहीं है वो तो देखना है ना। अच्छा मुझे बताओ नाइन और थ्री कितने होते हैं आपके पास में, ट्वेल्व होते हैं। ओके, ट्वेल्व और जीरो वो ट्वेल्व रहेंगे, फिर ट्वेल्व और थ्री पंद्रह, मतलब फिफ्टीन हो गए, पंद्रह और नौ आपके पास कितने हो गए, ट्वेंटी फोर हो गए, और ट्वेंटी फोर और ये फोर कितने हो गए, ट्वेंटी एट हो गए। अभी तो दो दो हैं, आठ और दो फिर से कितने हुए, दस हो गए, फिर जीरो और वन कितना हुआ, वन हुआ। डिजिटल सम यदि वन हुआ तो फिर से क्या है हमारा मैटर, अभी बताया था थोड़ी देर पहले, डिजिटल सम वन है तो भी वो आपकी परफेक्ट क्यूब रूट है। यानी याद कर लो अच्छे से वन एट नाइन जीरो। अब चलते हैं सीधे परफेक्ट क्यूब निकालने पर, बात तो वो है असली। अब जैसे आपके पास में सिक्स एट फाइव नाइन है, हाँ वो पता है आपको कि भाई नाइनटीन का है, वो तो पता याद है तो अच्छी बात है, ना है तो कोई बात नहीं, बट एक से लेकर नौ तक के होने चाहिए और कोई भी याद कर सकता है एक, एक से लेकर नौ तक के। तो जोड़ा कितने का बनाना, तीन का बनाना, गुड। आगे छोड़ दो इसका पीछे, इसका तो छह का तो पीछा करना जो भी करना है। पीछे कौन है इसमें, नाइन है, नाइन ढूंढो किधर को मिलता है, एक से नौ तक ढूंढो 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 ढूंढो, नौ के में मिलता है, तो इसका पहली बात तो नौ आ जाएगा, नौ आ गया, ओके। फिर बात करेंगे सिक्स की, तो सिक्स मुझे बताओ कहाँ मिलता है। अब सिक्स सिंपल सी बात है, एक और आठ के बीच मिलता है, आठ का यानी दो तो हो नहीं सकता, फिर बचेगा कौन, एक, एक का कौन है, एक, तो आपका आंसर क्या हो गया, वन नाइन हो गया, यानी नाइनटीन आपका क्या हो गया यहाँ पे आंसर हो गया। और देखते हैं अब जैसे आपके पास में है four nine three zero three nine, okay, तीन तीन के पेयर बनाएंगे फिर से, ये लो तीन अंक का ये और तीन अंक का आपका ये हो गया, दो। देखो जितने जोड़े आते हैं ना, जितने जोड़े आपके पास बनते हैं उतने ही आपके वहां पे उत्तर में जो है अंक आते हैं। जैसे ऊपर कितने जोड़े बने थे, एक जोड़ा था और सेकंड जोड़ा ये था, अब वो पूरा हो चाहे वो आधा हो उससे फर्क नहीं पड़ता। यहाँ पे दो जोड़े बन रहे हैं तो आंसर भी एक तो यहाँ पे आएगा एक आपका ये आएगा। तो देखो पीछे कौन है, नौ है, नौ ढूंढो कहाँ पे है, फिर से आपको पता है कि नौ तो सात सौ उनतीस में मिलता है, वो किसके लिए, नौ के लिए, तो इसका नौ आ गया। और फोर नाइन्टी थ्री कहाँ पे आता है, फोर नाइन्टी थ्री को ढूंढो, ये कहाँ पे आता है, फोर नाइन्टी थ्री ढूंढो ढूंढो ढूंढो, फोर नाइन्टी थ्री तीन सौ तैंतालीस से तो आगे आएगा, पाँच सौ बारह से कम हो जाएगा, तो इसके लिए कौन आएगा, केवल सेवन आएगा, यानी सेवेंटी नाइन आपके पास में क्या हो गया, आंसर हो गया। और हाँ दोस्तों प्लीज मेरे channel teachers world with BK को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, कमेंट भी कर देना और बेल आइकन भी दबा देना और शेयर भी पक्का सा कर देना, ये मैं आप पर छोड़ता हूं। अब चलते हैं हमारे टॉपिक पर।
आपके पास में four two eight seven five, okay. हमने फिर से क्या किया, जोड़ा बना दिया, एक जोड़ा ये रहा, सेकंड जोड़ा ये रहा, जो बेचारा अधूरा है, इसको जीरो लगा देते, इसमें क्या है, कोई जरूर नहीं है वैसे जीरो लगाना। अच्छा ठीक है, फाइव है ना पीछे को, जब फाइव है तो ढूंढो फाइव किसमें है, फाइव वन टू फाइव में है, और वन टू फाइव का यूज कौन होता है, फाइव के लिए होता है, तो ये फाइव हो गया। अब फोर्टी टू मुझे बताओ, फोर्टी टू कहाँ पे आखिरकार, फोर्टी टू आपके पास में है, ट्वेंटी सेवन में नहीं है, सिक्सटी फोर से कम में है, तो ट्वेंटी सेवन तो लेंगे, यानी कि थ्री लेंगे, फोर ले नहीं सकते, तो आपके पास में क्या हो गया, थर्टी फाइव इसका आंसर हो गया। बस थोड़ा सब्र रखिए, धीरे धीरे बढ़ रहे हैं हम बड़ी संख्या की तरफ। अब जैसे कुछ नंबर आपकी स्क्रीन पर है, इनसे आपका और भी अच्छे से फंडा क्लियर हो जाएगा छह अंक तक की क्यूब रूट संख्याओं का। तो अब देखिए इस वाले में जोड़े कितने बने, एक तो ये रहा भैया और एक आपका ये रहा, तो आपके दो अंक आएंगे, ये तो बात समझ हो गया। अब मुझे बताओ सिक्स कहाँ मिलता है आपको, ढूंढो भाई इसमें, ढूंढो ढूंढो ढूंढो, ढूंढने से सब कुछ मिलेगा। सिक्स मिलता है आपको दो से सोलह में मिलता है, और वो आपके किसके लिए यूज होता है, छह के लिए यूज होता है, तो इसका तो छह आ गया। अब इसको ढूंढना ये है कहाँ कर कर भाई, ये है कहाँ पे, तो छह सौ छत्तीस है ढूंढो, तीन सौ तैंतालीस यहाँ पर तो अभी तो नहीं है, पाँच सौ बारह इससे भी ज़्यादा है, पर सात सौ उनतीस से तो कम है, तो ये तो हम ले ही नहीं सकते किसी भी हालत में। हम कौन लेंगे, पाँच सौ बारह लेंगे, जो किसके लिए यूज हो रहा है, एट के लिए यूज हो रहा है। आंसर क्या हुआ, एट्टी सिक्स। बताओ कोई तकलीफ क्या। अब थोड़ा फास्ट देखना इस वाले को, ठीक है। सेवन सेवन ढूंढो, सेवन कहाँ मिलता है आपको, ट्वेंटी सेवन में मिलता है। इसके लिए कौन यूज होता है, थ्री यूज होता है। और दो सौ पचास आपको कहाँ मिलते हैं, दो सौ सोलह होने सकते, दो सौ सोलह यहाँ पे नहीं है, तीन सौ तैंतालीस से कम होगा, यानी दो सौ सोलह, यानी कि आपके पास में six. Answer is sixty three. Okay, मजा आया। <laughs> आगे चलो, एक सौ बावन, दो कहाँ पे मिलता है ढूंढो, दो कहाँ पे मिलता है, याद होगा आपको, पाँच सौ बारह में मिलता है, पाँच सौ बारह में मिलता है। किसके लिए है, एट के लिए है। नाइन फोर वन कहाँ मिलता है, नाइन फोर वन, अब नाइन फोर वन तो नहीं है, समस्या भैया, नाइन फोर वन तो हमारे पास है ही नहीं किधर को भी। तो देखो मिलेगा कहाँ, सेवन ट्वेंटी नाइन से तो आगे मिलेगा, पर आपका हजार से कम होगा, यानी कि आपके पास में टेन तो ले नहीं सकते, तो किसको लेंगे, नौ को लेंगे, तो नाइनटी एट आपके पास में क्या हुआ, इसका आंसर हो गया। छह अंक तक का तो हुआ मामला हमारा सेट यहाँ पे। अब जैसे छह अंक से ऊपर हुए तो उसको भी देख लेते हैं बिल्कुल। अब हम बात करते हैं कि जिन भी संख्याओं में नौ से ज्यादा, मतलब छह से ज्यादा अंक हो, उनका हम क्या करें, उनका हम क्या करें। तो ध्यान से सुनिए आप, इसमें बताओ मुझे कितने सारे जोड़े बन रहे हैं भैया आपके पास में, एक दो और आपके तीन जोड़े बन रहे हैं। उत्तर में तो तीन आएंगे, वो तो हमको समझ आया। अब मुझे यह बताओ आप कि एंड में देखना है जो हम पहले देख रहे थे वो के वही देखना है बिल्कुल। नाइन बताओ मुझे कहाँ पे है, नाइन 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 आपको ढूंढो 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 ढूंढो, मिलेंगे आपके नौ में, यानी नौ। तो नौ का सिंपल सी बात है, एंड में कौन आएगा, एंड का उत्तर तो इसमें नौ आएगा। और शुरुआत का भी एक बार देख लेते हैं, थ्री एट सेवन की बात कर रहा हूं मैं। थ्री एट सेवन कहां पे मिलेगा, ढूंढिए ढूंढिए अच्छे से ढूंढिए। थ्री एट सेवन इससे आगे है, थ्री फोर थ्री से आगे है, ठीक है, तीन सौ तैंतालीस से आगे है, पाँच सौ बारह से कम है, यानी आप यूज करेंगे सेवन। तो इसका पहला अंक कौन आ गया, सेवन आ गया। पर साला तकलीफ ये है कि बीच में कौन है, बीच में कौन है, बस वो ही हमको ढूंढना है। और वो ढूंढना कैसे है आपको थोड़ा बता दूं एक मिनट में, इसको थोड़ा इरेज कर देता हूं। तो देखो पहला हमारा कौन आया था, सेवन आया था, एंड में कौन मिला था हमको, नाइन मिला था। अब बात है बीच वाले की, बीच वाला देखो कैसे देखेंगे, कुछ नहीं करना, पहली बात एक काम करो घटा लेते हैं इसको। घटाना क्यों है वो सुनो, मतलब कहने का ये करना है आपको, पहली बात तो इसके एंड का अंक निकाल लेना है और पहला अंक भी आपको निकाल लेना है, जो मैंने निकाला यहाँ पे सेवन निकाला, ठीक है। पहला अंक हो गया, एंड का अंक हो गया, ठीक है। इसमें से एंड का अंक का जो भी क्यूब है उसको घटा लो, यानी एंड का अंक कौन था, नौ था, नौ का क्यूब आपने घटा दिया, सेवन टू नाइन आपने इसमें से माइनस कर दिया। माइनस क्यों किया भाई, सिंपल सी बात है, जीरो करना है, कुछ नहीं करना। नाइन में से नौ गए तो जीरो बचे, मतलब कुछ भी नहीं बचा, ऐसे मान लो जीरो मतलब कुछ भी नहीं बच रहा वो तो। आठ में से दो गए तो कितने बचे भाई, छह बचे। अब ठीक है, बाकी आगे चलते रहेंगे जो भी है। ये आपके चौदह में से सात गए तो कितने बचे आपके पास में, ये आपके पास सात बचे, फिर आपके पास बचे नौ वन, ये आपके पास में फोर बचा, फिर आपके पास में ये सेवन है और फिर एट और थ्री आपके पास में है ये। ओके, ये फिर से बच रहा है, इससे मतलब भी नहीं हमको, तो इससे मतलब है। अब देखो जीरो कैंसिल किया तो एंड का देखना है बस, फिर से फिर से एंड का देखना है, कौन है, छह है, मुझे छह लेके आने, पर ये छह लेके कहाँ से आने, किससे लेके आने भाई ये तो बता। छह इस नौ से लेके आने हैं, इसका बस स्क्वायर कर दो आप तो, और तीन से गुणा कर दो, यानी इसका जो एंड एंड का है ना, इसका आप स्क्वायर करो, तीन से गुणा कर दो, तो नौ का कितना होता है स्क्वायर, इक्यासी होता है, नब्बे नब्बे इक्यासी होता है, इक्यासी गुणा तीन करते कितना आता है आपके पास में, थ्री फोर्टी थ्री आता है। अब मुझे बताओ, एक्स को मैंने खाली छोड़ दिया, मतलब यहाँ पे एक्स है अपने पास में। अब मुझे ये बताओ कि मैं यहाँ पे क्या रखूं, तीन सौ तैंतालीस को किससे गुणा करूं एक अंक से कि मुझे एंड में जाके मुझे छह मिले। तो देखो मैं एक से गुणा करूं तो तीन एकम तीन मिलेगा, वो यहाँ पे छह नहीं आ सकता फिर तो। पर हाँ यदि मैं दो से गुणा करूं तो दो तीन मुझे क्या मिलता है, यहाँ पे छह मिलता है, छह में छह जाएगा तो क्या बचेगा, जीरो, मतलब सेम लेके आने जीरो करने के लिए, तो आपका बीच का अंक कौन हो जाएगा, ऑटोमेटिकली दो हो जाएगा। तो आंसर आपका क्या आया, सेवन टू नाइन आया। और थोड़ा एक क्वेश्चन करके अच्छे से समझेंगे इसको बिल्कुल। अब इस वाले क्वेश्चन को देखिए, आपके पास काउंट जोड़े कितने बन रहे हैं, एक तो आपके पास ये बन रहा आठ सौ सत्रह का, एक आपके पास में है एट ट्वेंटी थ्री का और एक आपके वन जीरो फाइव का। ओके भाई बन गए, तीन अंक आएंगे, सिंपल सी बात है। अब मुझे बताओ एंड का अंक बता दो आप तो डायरेक्टली। सेवन किस में आता है, ट्वेंटी सेवन में आता है, मुख्य जबान याद होना चाहिए, ट्वेंटी सेवन में आता है। ट्वेंटी सेवन के लिए कौन है, थ्री है, सिंपल है, थ्री है, तो एंड का अंक तो कौन हो गया इसके पास में, थ्री हो गया। थ्री का क्यूब क्या था, वो ट्वेंटी सेवन ही था भाई, ट्वेंटी सेवन घटाएंगे तभी तो इसमें से देखो सात जाएगा, फिर तभी तो जीरो बचेगा, और जीरो बचने का मतलब जीरो बचाना हमको जरूरी है, इसको हमने काट दिया वैसे भी।
अब बताओ ग्यारह में से दो गए आपके पास में कितने बच रहे हैं आपके पास में यहाँ पे नौ बच रहे हैं, फिर आपके पास ये बच रहे हैं सेवन, फिर आपके पास में ये थ्री है, फिर आपके पास में टू एट फाइव जीरो और वन, ये तो वैसे वैसे बच रहा है। अब मुझे क्या लेके आना है बताओ मुझे जरा, नौ लेके आना है, लेके आना है ना, नौ लेके आना है। और दूसरी बात, पहला अंक इसका कौन आएगा पहला बताओ मुझे, वन जीरो फाइव कहाँ पे है, वन जीरो फाइव आपके किसके पास में है, वन ट्वेंटी फाइव पास तो हो नहीं सकता, सिक्सटी फोर के बाद है, फोर आएगा, सिंपल सी बात है। तो पहला अंक भी आपका कौन हो गया, पहला अंक आपके पास चार हो गया, एंड का अंक आपके पास में तीन हो गया। बट प्रॉब्लम फिर से यही कि भैया बीच का अंक कहाँ है, बीच का अंक कैसे ढूंढेंगे, तो वो सुनो क्या बोला आपको मैंने थोड़ी देर पहले, जो एंड का है उसका स्क्वायर करके देख लो, तीन से गुणा कर दो, फिर चेक करो एंड का कौन है यहाँ पे, तीन है, तीन का स्क्वायर करो, तीन का स्क्वायर करना है और पहले वाला मतलब तीन जो है आपके पास में तीन से लगाना है, वो तो कोई भी क्वेश्चन हो, तीन तो तीन तीन नौ, नौ तीन सत्ताईस हो रहे कि नहीं हो रहे। अब मुझे बताओ सत्ताईस, ये सत्ताईस का जो सात है मैं इसको किससे गुणा करूं कि आखिरकार मुझे नौ मिले, ठीक है, मुझे नौ मिले। अब देखो सात को दो से गुणा करूं तो चौदह आते हैं, तो चौदह में आपके ये नौ तो हो नहीं सकता। चार से गुणा करूं सात चौको अट्ठाईस नहीं बैठता, पांच से सात पंजा पैंतीस नहीं बैठता, छह से सात छह बयालीस तो भी नहीं बैठता, ठीक है, आठ से सात आठ छप्पन तो भी छह आ रहा नहीं बैठता। बट सत्ताईस का सात गुणा सात करूं, सेवन सेवन फोर्टी नाइन होते कि नहीं होते। अब बताओ मुझे नाइन मिला कि नहीं मिला, मिला ना नाइन, बस ये तो चाहिए था। बीच का कौन मिला गया आपके पास में, ये नाइन मिल गया, तो फोर नाइनटी थ्री आपके पास में क्या हो गए, इसके आंसर हो गए। सॉरी यहाँ पे ये सेवन मिला था, सॉरी सेवन मिला था, ठीक है, यहाँ पे सेवन है, तो फोर सेवेंटी थ्री आपके पास में क्या हो गया, आंसर हो गया।